नमस्कार, घटना चक्र में आप सबका स्वागत है। आज के दिन पूरी दुनिया में ये उत्सुकता है कि वर्ल्ड क्रिकेट का ताज किसके सर पर रखा जाएगा। बीस हजार करोड़ रुपए का धंधा है, ये व्यवसाय है, और जो लोग इस व्यवसाय से जुड़े हुए हैं, इस खेल का, खिलाड़ियों का, मौसम का, स्टेडियम का, देश का कतरा कतरा जानने के इच्छुक हैं। किसकी जेब में कितने पैसे जाएंगे ये तो हमको नहीं मालूम है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो चिंता के विषय है और जो बहस का विषय है और जो उत्सुकता भी है और चिंता भी है कि ये ताज, वर्ल्ड क्रिकेट कप का ताज जो है, किसके सर पर बैठने जा रहा है, किसके सर पर रखा जाएगा। तमाम देशों की टीम पहुंच गई है दक्षिण अफ्रीका में, जोर शोर से तैयारी चल रही है। आज उद्घाटन है और 12 तारीख को पहला मैच India का होगा नीदरलैंड के साथ, और 23 मार्च को फाइनल होगा, उससे पहले सेमीफाइनल होगा। अभी तो ये सवाल किया जा रहा है कि भारत की टीमें सेमीफाइनल में पहुंचेंगी या नहीं पहुंचेंगी, सेमीफाइनल में कौन पहुंचेगा, ये भी एक सवाल है। और आज इस सवाल का जवाब हम खिलाड़ियों और एक्सपर्ट के माध्यम से नहीं, वो फिर किस दिन हम बात करेंगे बीच ऐसी वर्ल्ड कप के दौरान में। आज हम जो सबसे ज़्यादा जो उत्सुकता रहती है लोगों को ज्योतिषियों के माध्यम से कि क्रिकेट का, वर्ल्ड कप का ताज का भविष्य क्या होने वाला है, यानी कि ज्योतिष का क्रिकेट और क्रिकेट की ज्योतिष, इस सवाल पर आज हम चर्चा करेंगे। और ये भी चर्चा करेंगे कौन-कौन से कैप्टन किस-किस मानसिक स्थिति में हैं और किस-किस, किस तरह से उस देश की भौगोलिक परिस्थितियों का प्रभाव वहां पड़ने वाला है। बातचीत में हमारे साथ शामिल हैं, मैं आपका परिचय करा दूं, Vijay Singh जी हैं, प्रख्यात ज्योतिषी हैं, 31 दिसंबर को हमारे प्रोग्राम में थे और अभी इससे पहले वाले प्रोग्राम में भी थे। Vijay Singh जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में। और मेरे बीच में है पंडित P Kewal Anand जोशी, जो कि बहुत मशहूर ज्योतिषी हैं, संडे टाइम्स और भारत टाइम्स में लिखते हैं। जोशी जी, आपका भी स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में। और Sanjay Mishra जी हैं, आ, बहुत प्रख्यात ज्योतिषी हैं और बड़े सधे और टिके हुए जवाब देते हैं संजय जी। संजय जी, आपका भी स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में। सबसे पहले तो जोशी जी, मैं आप ही से इब्तिदा करूं, आप मुझको, मैं कोई सवाल नहीं करना चाहता, मैं अगर ये कहूं कि वर्ल्ड कप पे अगर आप ज्योतिष के हिसाब से एक नज़र दौड़ाएं तो इसकी कुछ प्रमुख घटनाएं आप हमको बताएं इस एक महीने के दौरान में, लगभग डेढ़ महीना ये चलेगा, तेईस मार्च तक, तेईस मार्च तक क्या मेजर घटनाएं आपको होती हुई नजर आती है?
बहुत अच्छे, बहुत अच्छा सवाल किया आपने।
जी।
वर्ल्ड कप पर इस वक्त चौदह टीमें दाव पर लगी हैं, जिसमें कि आईसीसी ने दो पूल बनाए हैं, एक तो ए पूल और एक बी पूल।
जी। जी।
पूल ए में उसने Australia, England, Pakistan, India, Zimbabwe, Namibia और हॉलैंड को रखा हुआ है। पूल बी में उसने साउथ केनिया नहीं
West Indies, South Africa है, हाँ, न्यूजीलैंड है, केन्या है, बांग्लादेश है, श्रीलंका है, और मैं एक नाम नहीं पढ़ पा, जी कनाडा है, अरे कनाडा नहीं, जी
South Africa, Sri Lanka, West Indies जो है, ये सात इसमें है। अब अब त्यागी जी, हाँ त्यागी जी, स्थिति यह है कि ज्योतिष पर जानने की उत्सुकता, ज्योतिष से सवाल पूछने की उत्सुकता सब में है।
जी।
अखबारों ने भी इसमें बहुत आजकल कॉलम दिए हुए हैं और नई नई चीज़ें इसमें नए नए ढंग से पूछने की कोशिश कर रहे हैं।
जी।
लेकिन ज्योतिष के साथ सबसे मजबूरी और एक समस्या ये है कि ज्योतिष चलता है एक एक्यूरेट टाइम से और एक गणना के हिसाब से।
जोशी जी, मैं देखिए, मैं उन
अच्छा, अब उस हिसाब से मैं आपसे थोड़ा सा ये कहना चाहूँगा कि एक हमारे पास एक कांस्टेंट ये है कि हमें सही टाइम और सही उसकी उत्पत्ति का वो नहीं मिल रहा है।
देखिए मैं मैं मैं, मैं देखिए जोशी जी, मैं मैं आपको एक बात बताऊं, जो मैं पूछ रहा हूं, जो मेरे प्रश्न का मर्म है, मर्म यह है कि मैं पूछ रहा हूं आपसे इस डेढ़ महीने में मैं इस पूरी दुनिया की और ख़ासतौर से दक्षिण अफ्रीका की परिस्थितियों के बारे में पूछ रहा हूं, क्योंकि वहां मैच हो रहा है, उसकी सामाजिक, आर्थिक और भौगोलिक परिस्थितियां हैं।
हाँ? हाँ जी, मर्म है। हाँ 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 जी, हाँ जी।
हाँ, तो इस डेढ़ महीने में वहां की क्या परिस्थितियां हैं, क्योंकि उस पर बाकी चीजें निर्भर करेंगी।
दक्षिण अफ्रीका में जो मैच आयोजित हो रहा है वो बिल्कुल एक उसके प्रायद्वीप के अंदर ही है वो।
जी।
उसमें से कुछ मैच जिम्बाब्वे जो उसके साथ में लगा राज्य है वहाँ भी हो रहे हैं। वहाँ इस वक्त मौसम काफ़ी ठीक है, मतलब जो है खेलने लायक भी है और ये सारी टीमें वहाँ इकट्ठी हो चुकी हैं अभी।
जी।
अब कल आज रात से ही उद्घाटन अभी हो जाएगा।
जी।
तो उसके बाद ये परिस्थितियाँ साउथ अफ्रीका के लिए तो बहुत अच्छी निकल रही हैं, बहुत अच्छे उनके खिलाड़ियों में बड़ा उत्साह है और मैंने उनके कम से कम पंद्रह में से सात आठ खिलाड़ियों की कुंडलियाँ भी बना के देखी हैं और उनमें भी काफ़ी जान है, जो कि जिसमें बैट्समैन और बॉलर और फील्डर वगैरह हैं, सभी उनके अपने अपनी जगह सब वो टिके हुए हैं।
जी। हम्म। जी। जी।
उसके विरुद्ध में और जो अब जो भी टीमें आएंगी पूल बी की और उसके साथ जो भी अटैच हैं वो भी अपने अपने तैयारी में सभी देशों की टीमें काफ़ी अच्छा काम कर रही हैं।
जी। आ, आ, संजय जी आप बताएं जो मैंने।
अब की बार जो वर्ल्ड कप हो रहा है इसमें सबसे पहले तो हमको कैप्टन्स की कुंडलियों पे देखना पड़ेगा, क्योंकि जो राजा होता है, राजा के भाग्य से ही पूरा देश चलता है।
जी। जी।
तो वर्ल्ड कप में हमारे यहाँ India की टीम के कैप्टन सौरव गांगुली हैं और उनकी कुंडली में नीचभंग राजयोग है।
हम्म। हम्म।
जैसा कि आपने बताया कि सारी साउथ अफ्रीका की टीम्स में कुंडलियों में बहुत स्ट्रेंथ है, उनके प्लेयर्स बहुत मजबूत हैं, लेकिन क्या वो परफॉर्म कर पाएंगे?
हम्म। हम्म।
उस समय ऑन ऑन द डे जो परफॉर्म करता है वही सबसे अच्छा होता है, और परफॉर्म वही करता है जिसकी कुंडली में सबसे ज़्यादा स्ट्रेंथ होती है और उस समय उसकी महादशाएं अंतर और प्रत्यंतर अच्छे चल रहे होते हैं। तो जो गांगुली की कुंडली है, जैसा कि मैंने कहा कि इसमें विपरीत राजयोग हैं, इसका मतलब ये है कि वर्ल्ड कप में और बृहस्पति उनकी कर्क लग्न पे चल रहा है, नीच के मंगल के ऊपर बृहस्पति चल रहा है, झटके खा करके भारत की टीम दो झटके खाएगी और बिल्कुल ऐसा लगेगा कि हम सब कुछ खो बैठे हैं।
जी।
विपरीत परिस्थितियों में आकर के बिल्कुल जब सब लोग क्रिटिसाइज करने लगेंगे, अपनी टीम एकदम से उठेगी और इतना उठेगी कि कहा नहीं जा सकता है कि हो सकता है 1983 दोहरा लिया जाए। लेकिन जैसा कि कहा जा चुका है,
इफ एंड बट बहुत लगा दिया आपने Sanjay ji.
If if and but इसलिए लगाने पड़े क्योंकि हमारे पास डाटा जो है वो सफिशिएंट नहीं है।
जी। जी मैं नहीं नहीं अभी तो वर्ल्ड कप डेढ़ महीना चलेगा, आप डाटा पे भी बात करेंगे, आपको पूरा मौका देंगे हम तीनों लोग लोगों को कि डेढ़ महीने के दौरान में और तैयारी हो, क्योंकि परिस्थितियां बदलेंगी। और जैसा कि मेरा मानना है कि कर्म और प्रयत्न के हिसाब से ज्योतिष कई बार बदलता भी है, हो सकता है आपकी दूसरी राय हो। बहरहाल Vijay Singh जी आप बताएं।
पूछें त्यागी जी तो बताएं।
नहीं नहीं, मैंने जो सवाल किया कि खास तौर से दक्षिण अफ्रीका में ये मैच हो रहा है, उसकी सामाजिक भौगोलिक भौगोलिक परिस्थितियों के मद्देनज़र उस देश में आ, क्या माहौल इस डेढ़ महीने में, मैं पहले माहौल जानना चाहता हूं क्योंकि हमारे पास टाइम है, बाकी चीजें हम डिस्कस करते हैं।
एब्सोल्युटली कंजीनियल एटमॉस्फेयर, बहुत ही अच्छा माहौल,
जी।
वेदर से लेकर लोगों के अंदर जो उत्साह होगा, जिस तरह से इसको स्वागत करेंगे लोग इस इन मैचों को, एब्सोल्युटली कंजीनियल एटमॉस्फेयर, बहुत ही अच्छा माहौल।
जी, चलिए मैं आता हूं अब। आ, हम लोग हम लोग let's talk about the captains. Captain अगर हम देखें, हमारे पास ग्राफिक की मदद से भी अगर हम देख लें तो हमारे पास जो कैप्टन सपोजिट गांगुली हैं वो रोलैंड लेफबेवर हैं, हॉलैंड के हैं, और रिकी पॉन्टिंग हैं ऑस्ट्रेलिया के हैं, हीथ स्ट्रीक हैं जिम्बाब्वे के हैं, डियोन कॉट्से हैं। आ, अगर हम देखें इसको, इसका देश मुझे ध्यान नहीं आ रहा है, ना, डियोन कॉट्से, डियोन कॉट्से का देश मैं रिकॉर्ड में अपने में देख रहा हूँ, नामीबिया के हैं।
कौन सा ये?
और नासिर हुसैन है इंग्लैंड के हैं, वकर यो यूनिस हैं Pakistan के हैं। और हम देखें ये जो कैप्टन हमको नज़र आ रहे छः, अगर हम मिश्रा जी कैप्टन्स की बारे में बात की आपने और आपने कहा भी कि मैं कैप्टन्स के बारे में बताने वाला हूँ, अगर आप मुझे देखिए हिंदुस्तान की और जो दिलचस्पी क्रिकेट में ख़ास तौर से है वो Pakistan को लेकर के बात है, तो Pakistan के कैप्टन को अगर हम देखें वकर यूनुस को, बॉर्न नवंबर सोलह उन्नीस सौ इकहत्तर को विहारी में इनका जन्म हुआ था। तो अगर हम इनको देखें इनकी कैप्टनशिप की, इनकी रहनुमाई में, तो Pakistan कहाँ रहने वाला है ये बताइए।
Pakistan की पोजीशन इस वर्ल्ड कप में इनिशियली बहुत अच्छी है और इनका वकार यूनुस की जो हमारे पास कुंडली हमको मिली, जो भी हम लोगों ने ट्रेस आउट की, ये सैटर्न से गवर्न है, मकर लग्न है और इनके प्लैनेट्स में जो है मंगल बहुत पावरफुल है।
जी। हम्म हम्म जी।
तो मंगल के पावरफुल होने की वजह से इनके पास फायर पावर बहुत है।
जी।
इनकी टीम में ऐसे ऐसे परफॉर्मेंस होंगे जिनके अंदर फाइटिंग पावर और फायर पावर बहुत होगी, जैसे शोएब अख्तर।
जी।
तो उनकी फायर पावर इतनी रहेगी कि बाकी टीम्स को जो है वो झटके देंगे और बहुत अच्छी पोजीशन में एकदम से पहुंच जाएंगे।
जी।
लेकिन जो इनकी वीकनेस है, इनके शुक्र और बृहस्पति बहुत अच्छे नहीं है, ये बहुत पॉजिटिव प्लैनेट्स हैं और अगर ये स्ट्रांग नहीं होंगे तो आप कंस्ट्रक्टिव कुछ नहीं कर पाएंगे।
जी। हम्म हम्म हम्म
दूसरी टीम को आउट तो आप कर लेंगे, लेकिन आपको खुद भी तो रन बनाने पड़ेंगे।
हम्म जी।
इंपॉर्टेंट मैचेस के लिए मैं ये कह रहा हूँ, आगे सब्सिक्वेंटली और भी बताएंगे।
जी।
तो ये खुद बहुत अच्छे टारगेट्स या खुद बहुत अच्छे रन्स नहीं बना पाएंगे और चेज नहीं कर पाएंगे। रीज़न कि हमारे जो कंस्ट्रक्शन करने वाले प्लैनेट्स हैं ये कमज़ोर हैं।
जी।
तो Pakistan के फेवर में या अगेंस्ट में this is a setback.
Ji this is the picture which you draw.
हाँ, this is the picture I am drawing right now.
जी, हम लोग चलते हैं छोटे से ब्रेक की ओर चलते हैं और हम लोग लौट करके आएंगे World Cup Cricket का भविष्य जानने के लिए कि विश्व क्रिकेट कप का ताज जो है किसके तर सर पर रखा जाएगा। छोटे से ब्रेक के बाद लौट करके आएंगे, लेकिन अगर आपके जहन में कोई सवाल है तो आप फ़ोन कर सकते हैं। हमारा फ़ोन नंबर है दो चार एक शून्य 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 एक, दो चार एक शून्य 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 तीन। छोटे से ब्रेक के बाद घटना चक्र में आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। हम लोग World Cup Cricket के बारे में बात कर रहे हैं कि World Cup Cricket का ताज किसके सर पर रखा जाना है। गहमा गहमी आज से शुरू हो गई है और पूरी दुनिया की निगाहें हैं। मैंने जैसे पहले कहा कि बीस हजार करोड़ रुपए का खेल है, व्यवसाय है और इस पर पूरी दुनिया की नज़र टिकी हुई है। बातचीत में हमारे साथ तीन विशेष ज्योतिषी विद्वान चर्चा कर रहे हैं जो कि इस विषय के जानकार तो नहीं है, लेकिन सितारों के हिसाब से ये ताज किसके सर पर बैठेगा ये बताने की कोशिश में है। Vijay Singh जी हैं, Sanjay Mishra जी हैं और पंडित Kewal Anand जोशी जी हैं। और Delhi से कॉल है, आदित्य हैं हमारे साथ लाइन पे। आदित्य, आपका स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में। बताएं आपका क्या सवाल है। हेलो,
हेलो, ये सचिन तेंदुलकर का जो प्रदर्शन अभी तक अच्छा नहीं रहा है, वो अब अब इस वर्ल्ड कप में कैसा रहेगा जी?
हाँ जी आदित्य जी। जी, सचिन तेंदुलकर का प्रदर्शन कैसा रहेगा, ये सवाल है आपका। धन्यवाद आपका, बहुत बहुत शुक्रिया आपने फ़ोन किया हमको और हमसे सवाल किया। इस पे भी आते हैं हम लोग, लेकिन हम अपने दर्शकों को पहले एक शेड्यूल बता दें कि किस तारीख को कौन सा मैच किसके साथ होने जा रहा है और उसके बाद हम लोग आ, लौट करके चर्चा करेंगे। देखें हम लोग आप जो शेड्यूल मेरे पास नज़र आ रहा है उसमें देखते हैं वेडनेसडे 12 फरवरी को मैच शुरू हो जाएगा बोलैंड पार्क पारी में India नीदरलैंड के बीच में, और फिर 15 फरवरी को मैच है ऑस्ट्रेलिया वर्सेस India, और वेडनेसडे फरवरी 19 को जिम्बाब्वे वर्सेस India. हम लोग India और के ही मैच बता रहे हैं, बाकी तो मैचेस चलेंगे। संडे को मैच है 23 फरवरी को India वर्सेस नामीबिया, वेडनेसडे को फरवरी 26 को मैच है इंग्लैंड वर्सेस India, और सैटरडे को यानी कि मार्च फर्स्ट को मैच है Pakistan वर्सेस India. ये तो हमने देखा। और सेमीफाइनल्स है 18 मार्च को और फाइनल है 23 मार्च को। ये मैच के शेड्यूल मैंने आपको बताया, लेकिन आप बात कर रहे थे Pakistan के कैप्टन के बारे में। आ, आप मुझे बताएं वकार यूनिस के बारे में, के कैप्टन के बारे में क्या आपकी राय है जोशी जी?
हाँ जी, मैं वकार यूनिस की कुंडली मेरे पास है, एक सेकंड।
जी जी, कुंडली की आपको तो वैसे भी याद होगा।
हाँ, वकार यूनिस का जैसे कि कुंडली के हिसाब से भी राहु बहुत अच्छा है उनका, Pakistan के खिलाड़ियों का राहु बहुत अच्छा है।
जी जी
और इस दौरान जो है वर्ल्ड कप के दौरान राहु जो है अपने नवांश में भी बड़ा अच्छा चल रहा है ट्रांजिट में।
जी।
तो ये लगता है कि Pakistan जो है पिछले अपनी परफॉर्मेंस की बजाय बहुत अच्छा काम करेगा इसमें और काफ़ी आगे तक जाएगा।
जी,
मतलब उम्मीद तो ये है कि कम से कम जो प्रीलिमिनरी हैं उसमें पहले दो तीन मैच तो वो उसमें बड़ा धावा बोल के वो खेलेगा।
जी। जी।
और उसमें थोड़ा सा ये है कि उसके कुछ खिलाड़ियों को किसी न किसी कारण से कोई विवाद का भी वो होना पड़ सकता है। एक दो आदमी, एक दो प्लेयर ऐसे हैं जो कि कि अपनी फॉर्म में ठीक से नहीं आ पाएंगे और बाकी उनके जो भी जो भी टीम है वो काफ़ी अच्छा काम करेगी इस बार।
हम्म जी विजय जी आप बताएं वकार यूनुस साहब के बारे में।
जी सर।
आ, वकार यूनुस साहब की डेट ऑफ बर्थ आपके पास है, सोलह नवंबर उन्नीस सौ इकहत्तर है, बिहारी में जन्म हुआ है उनका। जी
किसी इंडिविजुअल प्लेयर को डिस्कस करना आ, मेरी समझ से it would be not appropriate here because there are 14 teams and 154 players, of which there could be, उसमें से हो सकता है 10-15 प्लेयर जो होंगे वो स्टार होंगे, जैसे सचिन तेंदुलकर हो गए और आपको मगरा हो गए और आपको शॉन पोलक हो गए।
okay, ji हाँ,
तो स्टार्स के डिस्कशन से it is a team work, so individual player definitely contributes much to the team, but then an individual player can not carry the whole team on his shoulder.
that's right, hmm
वो अपने कंधों पे पूरी टीम को जीत का सेहरा पहनाकर नहीं ले जा सकता है।
okay,
इसलिए मुझे तो माफ़ कीजिए त्यागी जी, मैं किसी इंडिविजुअल प्लेयर पे कमेंट करना उचित नहीं समझता हूँ, मैं करूँगा भी नहीं।
जी, तो चलिए मैं आप टीम पे आते हैं।
हम्म?
चलिए मैं आपके थोड़ा सा विषय बदलता हूँ। विवेक है एक फोन पे, उसके बाद मैं आता हूँ आपके पास। विवेक जी आपका स्वागत है इस प्रोग्राम में, बताएं आपका क्या सवाल है विवेक जी।
हाँ जी, देखिए ऐसा है, मैं तो ज्योतिष में बहुत विश्वास करता हूँ,
जी।
परंतु मेरा प्रश्न ये है कि हमारे वर्ल्ड कप में जीतने के क्या चांसेस हैं और क्या संभावनाएं हैं, क्या हम वास्तव में वर्ल्ड कप जीत सकते हैं, हमारे स्टार ऐसे हैं कि नहीं?
जी, ये तो बड़ा मिलियन डॉलर सवाल है विवेक जी। जी विवेक जी, इस सवाल का जवाब आज हम नहीं देंगे आपको। मैंने अपने ज्योतिषियों से भी अनुरोध किया है क्योंकि ये बीस हजार करोड़ का व्यवसाय है और एक मिनट में खुलजा सिमसिम वाला काम आज हम नहीं करना चाहते हैं। सेमा सेमीफाइनल वाले दिन इसका जवाब देंगे और ताकि सारी उत्सुकता भंग नहीं होनी चाहिए, क्योंकि सब चीज़ों का पहले से पता चल जाए तो खेल का रोमांच खत्म हो जाता है। अभी तो आप खेल देखें, हम लोग ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कि ग्रहों के हिसाब से पॉजिटिव और नेगेटिव कुछ चीज़ें बताने की कोशिश में करेंगे जो हमारे एस्ट्रोलॉजर बता रहे हैं। विजय जी, आप हमको कुछ क्या बताना चाहते हैं आपके हिसाब से? What you want to tell to us?
Tyagi ji, मेरा कहना कुछ और ही है।
जी।
मेरा कहना ये है कि astrology should be seen from a different perspective at times.
Ji.
Astrology को मैं एज अ साइंस लेता हूँ।
जी।
I see things in a different light.
We are not discussing astrology पे Vijay Singh ji.
We are definitely discussing astrology because it is astrology which is going to, uh, this is an astrological discussion, uh, the outcome of which would be the result of the uh, World Cup match, be it semi-final, be it quarter-finals, be it whatever it is.
ji. Ji, that's right.
तो मैं ये कह रहा हूँ कि इसको हम लोग दूसरे नज़रिए से भी देखें, इंडिविजुअल ग्रहों को छोड़ दें।
जी।
सबसे पहले तो हम देखें कि 14 जनवरी से सूर्य उत्तरायण हो रहे हैं, इसका क्या मतलब होता है और ये मैच कहाँ हो रहा है?
जी, बताएं। दक्षिण अफ्रीका में हो।
दक्षिण अफ्रीका में हो रहा है।
जी।
तो जब आप वर्ल्ड मैप उठाएंगे, एटलस देखेंगे, तो देखेंगे कि ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न से सूर्य जो है, यानी हमारा ऐसे समझें, ज्योतिष की भाषा में समझें, सूर्य भी एक ग्रह है वैसे करके समझ लें, और हम जियोसेंट्रिक मानते हुए चलते हैं कि हेलियोसेंट्रिक नहीं, सन बीच में हो, सूर्य बीच में हो, तमाम ग्रहों का उसके चारों ओर ऑर्बिट हो और वो उसके चारों ओर घूमते हैं, ये मान के हम नहीं चलते हैं।
जी। जी। जी।
हम ये मान के चलते हैं कि ये धरती जो है ये बीच में है और तमाम सूर्य भी जो है उसके इर्द गिर्द घूम रहा है।
ग्रह।
तो हम देखते हैं कि मकर संक्रांति के दिन से सूर्य उत्तरायण होने लगते हैं। I am sorry, Makar Sankranti से सूर्य उत्तरायण होने लगते हैं और आज की तारीख में यह मैच फाइनल के दो दिन पहले जब आप देखेंगे 21 मार्च को, exactly on the date 21 March,
ji. ji. जी।
सात दिन
the rays of the sun, सूर्य की जो किरणें होंगी वो इक्वेटर पर, अब इक्वेटर को हिंदी,
नहीं, आप अंग्रेजी बोलिए, ठीक है।
विषुवत रेखा,
जी।
हाँ,
विषुवत रेखा।
जी।
इक्वेटर पर वो डायरेक्टली पड़ती हैं, तो दिन और रात बराबर होता है बिल्कुल, ठीक है ना।
जी।
तो मेरा कहना यह है कि ज्यों-ज्यों ये सूर्य जो है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न से इक्वेटर की ओर जा रहा है, त्यों-त्यों चांसेस जो हैं साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया जैसे देशों के लिए कम होती जा रही हैं।
जी।
न्यूजीलैंड तो इसमें है ही नहीं, मैं ये घोषणा कर रहा हूं, न्यूजीलैंड तो इस खेल में है ही नहीं, ना इस तरफ से न्यूजीलैंड है।
जी। जी।
जब आप ये नक्शा देखेंगे वर्ल्ड मैप का तो देखेंगे कि एक्सट्रीम नॉर्थ में, उत्तर में इंग्लैंड है और एक्सट्रीम साउथ में न्यूजीलैंड है।
जी। जी। जी।
तो these two teams are ruled out.
जी।
मैंने दोनों टीमों को रूल आउट कर दिया है, ये कहीं नहीं है।
जी। जी, एक मिनट विजय जी, एक व्यूअर का आ, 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 फोन है।
जी।
हेलो, हेलो जी नमस्कार।
हेलो हेलो
जी नमस्कार, आपका Jain TV में स्वागत है, बताएं क्या सवाल है।
जी,
हेलो, आप अपने टेलीविजन की आवाज कम कर दें मित्र।
हेलो हेलो
हाँ
हेलो, मेरा नाम महेश कुमार आसनानी है।
हाँ, हेलो, फोन कट गया, चलिए जी बताएं।
तो हम ये कह रहे हैं कि अगर आप ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर तक देखें, मैं आपको वर्ल्ड मैप देता हूं ताकि आपको सहूलियत होगी देखने में।
जी। जी।
ये एटलस है, इसको बीच में रखें और देखें।
जी। जी। नहीं, हम अपने दर्शकों को दिखा देंगे कि ये जो वर्ल्ड मैप जो नजर आ रहा है, ताकि उनको पता चल जाए कि ये।
जी जी,
जी आप बताएं।
हम ये कह रहे हैं कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के बियॉन्ड इंग्लैंड है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के बियॉन्ड न्यूजीलैंड है।
जी। जी।
तो ये दोनों टीमें तो रूल्ड आउट हैं, इनकी तो कोई चांस ही नहीं बनती है, इंग्लैंड और न्यूजीलैंड।
जी। इंग्लैंड और न्यूजीलैंड। जी।
मैं घोषणा कर रहा हूं त्यागी जी, मैं रिपीटेडली ये बोल रहा हूं।
जी।
अब रह गई मैच हो किन में रही है, तो इन तमाम देशों में, इन तमाम देशों में जैसे ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न आप एटलस में देखेंगे, बिल्कुल साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया के बीचों बीच उत्तरी हिस्से को छूता हुआ साउथ अफ्रीका को और ऑस्ट्रेलिया के बीचों बीच ट्रॉपिक ऑफ, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न निकल रहा है।
जी। जी। जी।
और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के नॉर्थ, उत्तर की ओर जिम्बाब्वे है।
हम्म हम्म
अगर आप नीचे से ऊपर की ओर आए तो देखेंगे कि इक्वेटर से सबसे नजदीक जो आपको कंट्री दिखेगा, जो देश दिखेगा, वो श्रीलंका है।
हम्म
और फिर और ऊपर जाएंगे, जब ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे आप आएंगे तो देखेंगे कि एक तरफ कैरेबियन आइलैंड है यानी वेस्ट इंडीज है और दूसरी तरफ भारत है।
जी।
भारत को बीचों बीच चीरता हुआ ये निकल जाता है।
जी, उज्जैन से।
जी, तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर बीचों बीच निकल रहा है भारत और कैरेबियन के, मैं रिपीट कर रहा हूं, भारत और वेस्ट इंडीज के।
जी। जी।
और दूसरी तरफ ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न जो है वो साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया को बीचों बीच
हम्म जी।
उनके बीचों बीच निकल रहा है।
जी।
तो हमारा ये कहना है त्यागी जी कि Pakistan भी Tropic of Capricorn, Tropic of Cancer के उस तरफ है, इसलिए Pakistan is also ruled out.
जी। जी विजय जी, सारा रूल आउट मत करिए, अभी लौट करके लौ, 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 नहीं नहीं, लौट के आता हूं मैं एक छोटे से ब्रेक के बाद।
मैं अभी कह रहा हूं, उसके बाद I will give the positions also, I will give the positions of the team.
एक छोटे से ब्रेक के बाद हम लोग लौट करके आएंगे और इस रोमांच को जो Vijay Singh जी ने खड़ा किया है, खास तौर से जो भूगोल को रेखाएं बांटती हैं उनके हिसाब से आकलन करके उस रोमांच को बरकरार रखते हुए हम बातचीत के अगले चरण में यही जानने की कोशिश करेंगे कौन सी टीमें बची रहेंगी, कौन सी रूल आउट हो जाएंगी। एक छोटे से ब्रेक के बाद।
के बारे में भी पूछ लेना थोड़ा सा हल्का।
Ghatnachakra में आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। हम लोग चर्चा कर रहे हैं वर्ल्ड क्रिकेट कप का ताज किसके सर पे बैठेगा। आज ये जयघोष हो गया है कि वर्ल्ड क्रिकेट कप होना है और 23 मार्च को उसकी रणभेरी बजेगी और ये तय हो जाएगा कि ये ताज किसके सर पे रखा जाएगा। हमारे बीच में तीन एस्ट्रोलॉजर हैं, क्रिकेट का ज्योतिष और ज्योतिष का क्रिकेट, इसी पे बहस हो रही है और जानने की कोशिश में है। मैं अपने दर्शकों को बता दूं कि हम लोग आज बिल्कुल नहीं बताने जा रहे हैं कि वर्ल्ड क्रिकेट कप का ताज किसके सर पे रखा जाएगा। ये हम सेमीफाइनल वाले दिन बताएंगे, क्योंकि मामला इसका नहीं है कि आपकी जो जागरूकता है या जानने की इच्छा है, उत्सुकता है, उसको समाप्त कर दिया जाए। सवाल थोड़ी सी नैतिकता का है। अगर खेल का मजा ही खत्म हो जाए तो उस खेल को देखने का और जानने का क्या फायदा है। इसलिए नहीं बताया जाएगा। ये ऐसे ही है जैसे किसी गर्भवती स्त्री को ये बता दिया जाए कि तुम्हारे पुत्र पैदा होगा, तो जो बच्चा होने की लालसा और पीड़ा रहती है वो खत्म हो जाती है। Vijay Singh जी हैं हमारे साथ, Sanjay Mishra जी हैं और पंडित Kewal Anand जोशी जी हैं। हमारा फ़ोन नंबर है दो चार एक शून्य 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 एक, दो चार एक शून्य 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 तीन। संजय जी, आप मुझको बताएं कि जो विजय जी कह रहे थे, विजय जी आपकी बात कंप्लीट हुई या, या अभी बची है?
Incomplete है, लेकिन मैं चाहूंगा संजय जी पहले अपनी बात कह लें, उसके बाद मैं।
जी संजय जी बताएं।
मेरा कहना यह है, गावस्कर का एक स्टेटमेंट बहुत कान में खनक खटकता है और कान वो आइडियाज भी देता है, never disturb the winning combination.
जी।
मतलब जो टीम जीत रही है, बराबर जीत रही है, उसको डिस्टर्ब मत करिए। इससे अगर हम ज्योतिष के एंगल से निकालते हैं तो बात जो सामने आती है वो ये है कि हर ग्रह के, हर प्लैनेट्स के और हर प्लेयर के स्टार्स होते हैं कुछ, जो आपस में या तो कोइंसाइड करते हैं कंस्ट्रक्टिवली या डिस्ट्रक्टिवली। अब आप एक ऐसा प्लेयर एकदम से जीती हुई टीम से हटा दो तो वो स्टार्स जो कंट्रीब्यूशन दे रहे हैं वो खत्म हो जाते हैं। मैं अपने टीम की बॉलिंग पे बोलूँगा। अब की वर्ल्ड कप में जो स्टार्स हैं, जो डाटा हमारे पास है, जवागल श्रीनाथ, अजीत अगरकर और हरभजन सिंह के स्टार्स बहुत फेवरेबल हैं एज बॉलर्स। और जहां तक हमारे टीम में बैट्समैन के स्टार्स हैं वो युवराज सिंह के और वीरेंद्र सहवाग के, मोहम्मद कैफ के बहुत अच्छे स्टार्स हैं। ऐसा लग रहा है कि ये अपनी टीम को बहुत स्ट्रेंथ देंगे, बड़े ही क्राइसिस के मोमेंट पे परफॉर्म करेंगे। और जहां तक स्पिनर्स की बात है, अगर हम एक ही स्पिनर खिलाएं और प्रिफरेबली हरभजन सिंह के स्टार्स ज़्यादा सपोर्टिव हैं, तो अपना टीम का जो अटैक होगा, अपनी टीम में सबसे पहले तो अटैक होना चाहिए जो कि दूसरी टीम के कैंप को गिरा सके। तो जो बॉलिंग अटैक है उसमें अगर हम एक स्पिनर के साथ खेलते हैं जिसमें हरभजन सिंह के स्टार्स काफ़ी पावरफुल हैं और बाकी हमारे अजीत अगरकर और जवागल श्रीनाथ, इनके स्टार्स बहुत पावरफुल हैं। If we continue with them तो ऐसा लगता है कि हमारा अटैक अच्छा होगा। बैटिंग में मैं जो पोजीशंस पे स्ट्रेस करना चाहता हूँ, तेंदुलकर के साथ जो खिलवाड़ किया जा रहा है, जो आपका बेस्ट बैट्समैन है जिसके स्टार्स बहुत अच्छे हैं, जो नीचभंग राजयोग लिए हुआ है, जो वारे के न्यारे कर सकता है नीचभंग की वजह से, बिल्कुल जमीन से आसमान, नहीं सचिन तेंदुलकर की बात कर रहा हूँ, जो बिल्कुल आपको जमीन से आसमान पे पहुंचा सकता है, उसको आप वन डाउन पे खिलाइए, क्योंकि उसके कुंडली में नीचभंग राजयोग है।
सौरभ गांगुली की बात कर रहे हैं आप? जी। जी।
आपकी टीम बिल्कुल जमीन से आसमान पे आएगी। और हमें जो दिख रहा है वर्ल्ड कप में, तेंदुलकर के नीचभंग की वजह से कम से कम तीन बहुत इंपॉर्टेंट नॉक्स खेलेगा वो, और जिसकी वजह से अपनी टीम बहुत अच्छा परफॉर्म करेगी। और बाकी जनरली उसके अगेंस्ट इतनी प्लानिंग हो जाएगी, he will be so much ready कि वो आउट हो जाएगा या उतना परफॉर्म नहीं कर पाएगा।
चलिए, ये तो दृश्य रहा। जोशी जी आप बताएं।
देखिए साहब, भारतीय टीम की तो बड़ी अच्छी स्थिति और खिलाड़ियों को लेकर है। जैसे मैं राहुल द्रविड़ की कुंडली को के बारे में कहना चाहता हूँ।
राहुल द्रविड़ की कुंडली, जी।
हाँ, बहुत अच्छा काम करेंगे और मुझे लगता है कि एक आध मैच में इनकी सेंचुरी वगैरह भी आएगी वहाँ पर।
जी।
और इसके अलावा अनिल कुंबले अगर खेल गए तो बहुत अच्छा काम करेंगे ये भी जो है।
जी।
हाँ, और साथ में जो है अजीत अगरकर का भी मतलब अच्छा ये योगदान रहेगा।
जी। जी।
और वीरेंद्र सहवाग जो है इसमें बहुत अच्छा काम करेंगे, उनका भी इस, इस बार स्टारों का जो है बहुत अच्छा वो चल रहा है।
हम्म
और नॉर्मली इन सभी खिलाड़ियों का मंगल, राहु और बुध जो है बहुत अच्छी स्थिति में है। और आजकल ये तीनों स्टार जो हैं अपने अपने स्थान में, कोई अपने घर में चल रहे हैं, कोई उच्च के हैं, तो इसलिए जो है ये पहले दो तीन मैच जो हैं इन खिलाड़ियों के जो और टीमों के साथ होंगे, हम मैं समझता हूँ कि वो जीत की ओर जाएंगे हम वहाँ।
हम्म हम्म जी। हम लोग चलते हैं एक छोटे से ब्रेक की ओर, और उस ब्रेक के बाद लौट करके आएंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे Vijay Singh जी से कि जो खगोल विद्या है उस खगोल विद्या के हिसाब से क्रिकेट मैच कहाँ जाकर के खड़ा होने वाला है। एक छोटे से ब्रेक के बाद। घटना चक्र में आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। हम लोग चर्चा कर रहे हैं World Cup Cricket का ताज किसके सर पर बैठने वाला है, लेकिन वो आज हम बताने वाले नहीं हैं क्योंकि वो सेमीफाइनल के दिन बताएंगे 20 या 22 तारीख को। आज हम जो चर्चा कर रहे हैं, हम रुख की बात कर रहे हैं कि किस सितारों के कारण, एस्ट्रोलॉजी के कारण किस किस देश के सितारे अच्छे हैं जो कि मैच को जीतने की स्थिति में आ सकते हैं। जीतेंगे या नहीं, ये मिलियन डॉलर क्वेश्चन है, इसका जवाब भी मिलेगा लेकिन बाद में। Vijay Singh जी, आप हमको खगोल के और ज्योतिष के माध्यम से बताने वाले थे कि क्या होने वाला है।
तो जैसा कि मैंने बताया त्यागी जी की,
आपने दो टीम मुझे जो याद आ रही हैं, इंग्लैंड और न्यूजीलैंड बाहर कर दी आपने।
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, मैंने इंग्लैंड न्यूजीलैंड बाहर नहीं की, मैंने उन टीमों को रखा जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से लेकर ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न तक हैं।
जी जी।
मतलब अगर हम इस अर्थ को दो हेमिस्फीयर में बांट दें, the southern hemisphere and the northern hemisphere, तो आप गौर से देखेंगे एटलस में, उसमें जिम्बाब्वे, साउथ अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया बिल्कुल ही या तो ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न उनको चीरती हुई बीच से निकल रही है या उससे बिल्कुल करीब है Zimbabwe, to the north of Tropic of Capricorn.
जी, हम्म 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 ji Ji
When you come to the northern hemisphere you would see, आप देखेंगे कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है वो कैरिबियन आइलैंड से वेस्ट इंडीज को के बीचों बीच निकल रही है और India के बीचों बीच निकलती है, उज्जैन को चीरती है जैसे आपने बताया था।
जी।
और उसके नीचे और इक्वेटर और Tropic of Capricorn, Tropic of Cancer के बीच में श्रीलंका है।
जी।
तो मैंने West Indies, India, Sri Lanka, Zimbabwe, South Africa, Australia, इनको कंटेंडर्स माना।
अच्छा।
सूर्य की किरणों के प्रभाव की वजह से मैं बता रहा हूं।
जी।
आप देखेंगे 21 मार्च को मैंने बताया,
आप दोबारा नाम बताएं जरा, आपने कहा।
मैंने कहा पूल ए से ऑस्ट्रेलिया, India, Zimbabwe, Zimbabwe is Zimbabwe,
जी जी जी, Australia, India, हाँ पूल ए दिखाएंगे हमारे ग्राफिक की मदद से तो जरा ठीक रहेगा।
हाँ, और पूल बी से मैंने कहा South Africa, West Indies and Sri Lanka.
हाँ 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 जी जी
ये छह टीम
जी, दोबारा रिपीट करें एक बार। ऑस्ट्रेलिया, जिम्बाब्वे,
मैंने कहा, मैंने पूल ए से कहा ऑस्ट्रेलिया, India, जिम्बाब्वे, और पूल बी से मैंने कहा South Africa, West Indies and Sri Lanka.
जी ji ji जी जी, छह टीमें आपने बताई है।
जी, अगर पॉइंट्स के आधार पे देखेंगे तो मैं सबके साथ मैं भी अपनी सहमति जताता हूं, ये कहने में मुझे कोई गुरेज नहीं है कि साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया जो है अपने अपने पूल से छः छः मैचें अगर जीत जाएं तो बड़े आश्चर्य की बात नहीं होगी।
जी जी
Because कारण है उसका, कारण ये है कि सूर्य की किरणें जो हैं अभी भी ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न और इक्वेटर के बीच हैं, इसलिए आप देख रहे हैं अभी भी सर्दी है, हम कोट लगाए बैठे हैं।
जी जी जी
इक्वेटर पर ये किरणें पड़ेंगी सीधी इक्कीस मार्च को
जी, और तेईस मार्च को मैच है।
और 23 मार्च को फाइनल्स है।
जी।
तो जब 23 मार्च को फाइनल मैच होगी उस समय रिजल्ट जो होगा वो आश्चर्यजनक होगा और बिल्कुल ही लोगों के एक्सपेक्टेशंस के मुताबिक नहीं होगा।
चलिए विजय जी, अभी हम रिजल्ट जानना भी नहीं चाहते। जोशी जी कुछ बात कहना चाहते हैं। जोशी जी
<clears throat> मैं फिलहाल अभी जो आरंभिक स्थिति है मैं उसके बारे में चर्चा करना चाहता हूँ कि कुल मिला के चौदह टीमें ये गेम खेल रही हैं, चवालीस दिन ये गेम होगा और चौवन मैच हैं इसमें, चौदह, चवालीस और चौवन का आंकड़ा आ रहा।
जी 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 जी।
उसमें ऐसा लग रहा है कि आठ बटे छः मतलब कुल कंटेंडर जो हैं चौदह टीमों में से जो असली टीमें हैं वो सिर्फ आठ ही हैं।
जी।
जैसे जैसे कि India, Pakistan, South Africa, Australia, West Indies, New Zealand और श्रीलंका और इंग्लैंड, ये आठ जो है मेन कंटेंडर हैं।
हम्म हम्म जी। जी।
उसमें छह टीमें बराए नाम मैच खेल रही हैं, जैसे कि केनिया, नामीबिया और हॉलैंड और कनाडा और बांग्लादेश वगैरह जो है, ये खाली नाम मात्र हैं।
हम्म जी।
इनके लिए आपको कुछ कहने की जरूरत नहीं। हो सकता है इनमें से कोई खिलाड़ी कोई सेंचुरी बना ले, कोई अर्ध शतक बना ले, या कोई विकेट पाँच छः विकेट ले ले उसमें गेम में, लेकिन उसकी कोई अहमियत नहीं रहेगी उसमें गेम में।
जी। जी। जी।
अब आठ इन टीमों में से छः टीमों ने सुपर सिक्स में आना है। अब जैसे कि इन्होंने बताया कि 21 फरवरी के बाद अभी तो ये आठ टीमों की फॉर्म जो है 21 टीमों के बाद ये छट के सिर्फ छः में आ जाएगी।
सेमीफाइनल में आना है। जी।
हाँ, सेमीफाइनल आते आते तक आपको ऐसा लगेगा कि छह टीमें ये 21 या 22 फरवरी तक आपको स्पष्ट हो जाएगा कि ये छह टीमें सुपर सिक्स में आ सकती हैं करके।
जी। जी। जी।
तो उसके बाद जो है जी सुपर सिक्स चार मार्च को शायद मेरे ख्याल पूर्णिमा है उस दिन, क्या है?
जी। जी। चार मार्च की पूर्णिमा नहीं हो सकती है क्योंकि अभी तो सोलह फरवरी की
हाँ नहीं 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 चार मार्च को नहीं,
दो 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 को अमावस्या है।
पूर्णिमा है। जी।
एक छोटा सा here I would like to interject for a second,
हाँ जो हाँ
जी।
एक
नहीं तीन मार्च को अमावस्या है सर। हाँ ठीक है,
जी।
छोटा सा इंटरप्शन, छोटा सा इंटरप्शन ये है कि एक मैच अगर आप देखेंगे तो उसमें तेईस तेईस फरवरी को भी एक मैच है।
जी।
हम्म हम्म
जी जी जी। आ, शेड्यूल में अगर हम देखेंगे तो जी।
हाँ जी, रविवार है, तेईस मार्च है, India वर्सेस नमीबिया है ये मैच।
जी। जी जी जी।
यहाँ से India की परफॉर्मेंस जो है ना अचानक ही बड़ी अच्छी हो जाएगी।
हाँ हाँ।
बड़ा अच्छा
अच्छा।
उसका भी एक कारण है, जब इस देश की जन्मपत्री आप बनाएंगे तो इस देश की जन्मपत्री में आप देखेंगे कि लग्न हमारे देश का जो है वो वृष है।
जी। हाँ हाँ। जी।
आज वृष में शनि वक्री होकर बैठा, वहीं मार्गी हो जाएगा वो।
जी।
वही बात।
और आप देखेंगे कि हमारे देश की जन्मपत्री जब बनाएंगे आप तो देखेंगे नौवें और दसवें भाव का स्वामी होकर शनि भागेश कर्मेश होकर लग्न में आज बैठा हुआ वक्री है।
जी।
तो ज्यों ही ये मार्गी होगा सडनली हमारे देश के लड़के जो हैं छक्के चौकों की बौछार कर देंगे।
हाँ। वेरी गुड विजय जी।
हाँ तो अब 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 मैं थोड़ा सा मैं भी अपनी बात, हाँ अपनी बात पूरी कर लूँ।
<laughs> Vijay Mishra ji. जी जी। जी।
तीन मार्च को जी कुंभ का, तीन मार्च को अमावस्या है।
जी।
अमावस्या के बाद जो भारत की स्थिति जो है उसके बाद जो मैच आ रहे हैं वो बहुत अच्छे मैच आ रहे हैं, और उसमें से बाद ये लगता है कि संघर्ष जो है हमारा काफ़ी आशावादी हो जाएगा।
हम्म जी। हम्म
और अब सुपर सिक्स में आने तक आने आने तक तो हमें ये ये जाहिर हो जाएगा कि हमारी टीम का और इसका जो है जो खिलाड़ी भी जितने अच्छे अपना काम कर सकते हैं वो करेंगे।
हम्म जी।
और आगे की स्थिति जो है।
संजय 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 जी मेरे पास एक ही मिनट बचा है, आप बताएं मुझे इन दोनों जो हमारे ज्योतिषाचार्य विद्वान हैं उन्होंने जो कहा है आप उससे क्या?
मैं एकदम अलग बात कहूंगा दर्शकों के लिए।
जी जी
साउथ अफ्रीका की टीम बहुत अच्छा कंटेंडर मानी जा रही है वर्ल्ड कप के लिए, लेकिन जो ज्योतिष के एंगल से दिखाई दे रहा है कि शॉन पॉलक की कुंडली में राहु जो है ग्रहण लगा रहा है, तो इंपॉर्टेंट मैचेस में ऐसा लगता है कि एकदम से भाग्य उनके साथ दगा कर जाएगा और उनकी टीम बहुत अच्छी पोजीशन से एकदम से गिर जाएगी।
जी हम्म जी हम्म हम्म हम्म
और वर्ल्ड कप के लिए जैस, जैसा कि लोग उनके बारे में प्रेडिक्ट कर रहे हैं, ऐसा लगता नहीं है कि उनको वर्ल्ड कप में बहुत कुछ मिलेगा।
हम्म हम्म
और एक और बात मैं कहना चाहता हूँ कि
जी
वर्ल्ड कप की प्रेडिक्शंस को तो हमने सेमीफाइनल तक रोका हुआ है।
हाँ, नहीं वो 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 विजय जी
हाँ नहीं
और और वेस्ट इंडीज़ की टीम को इतना अंडर
आज नहीं बताएंगे हम बिल्कुल भी।
अभी तो सुपर सिक्स में
रेट किया जा रहा है,
जी जी
आने की बात है, सुपर सिक्स में कौन टीमें आ सकती हैं उस पर ज़्यादा
वेस्ट इंडीज़ की टीम को बहुत अंडर रेट किया जा रहा है।
जी
जो हमारे स्टार्स फिगर है वो ये कह रही है कि वेस्ट इंडीज़ का परफॉर्मेंस बहुत अच्छा रहेगा।
जी
अभी जो कल के मैच के बारे में कुछ बोलना चाहूँगा,
नहीं, लेकिन एक सवाल जो विजय जी ने कहा, मैं उससे जाने से पहले तायीद कर लेना चाहता हूं कि Australia, Zimbabwe, India, South Africa, West Indies, Sri Lanka, ये जो क्रम Vijay Singh जी ने बताया, आप उससे मुतमईन हैं कि ये ये सिक्स का फिगर हो सकता है?
मैं Pakistan को इंक्लूड करना चाहता हूँ और जिम्बाब्वे की जगह इंक्लूड करना चाहता हूँ।
हाँ हाँ अच्छा, चलिए,
मेरा जो अपना अपना मेरा एक अलग तरीका है।
आप मानते हैं Pakistan सेमीफाइनल में आ जाएगा?
हाँ।
आप बताएं जोशी जी।
जी मेरी मेरी दृष्टि से तो India, Pakistan, South Africa, Australia, West Indies और न्यूजीलैंड जो है सुपर सिक्स में आने के ज़्यादा उम्मीदवार है जो है।
हम्म जी आ, मैं आपको इसलिए लिख के रख रहा हूं और ये टेप भी रहेगा ताकि जब हम सेमीफाइनल से पहले डिस्कस करेंगे और सेमीफाइनल वाले दिन अगर हम इस प्रोग्राम को डिस्कस करेंगे कि इस सेमीफाइनल का नतीजा क्या होने वाला है, तो ये पता रहेगा हम लोगों को कि आपकी राय क्या थी।
हाँ जी।
<clears throat> हम लोग इस प्रोग्राम को यहीं ख़त्म करते हैं। खेल को खेल की भावना से खेलो, नेहरू जी ने कहा था, और उसकी उत्सुकता और जागरूकता और सारी जो थ्रिल है मैच का जिसको कहते हैं, वो हम बिल्कुल ख़त्म नहीं करना चाहते हैं। सेमीफाइनल से पहले हम कोशिश करेंगे ये बताने की ज्योतिष के माध्यम से कि वर्ल्ड क्रिकेट कप का ताज किसके सर पे रखा जाना है, लेकिन हम लगातार इस डेढ़ महीने में आपको क्रिकेट के एक्सपर्ट से रूबरू कराते रहेंगे, जो अपनी एक्सपर्ट राय देते रहेंगे और बताते रहेंगे कि भारत और पूरी दुनिया की क्रिकेट किस तरफ चल रही है। का हम सोमवार को फिर मिलेंगे आपके सामने घटना चक्र लेकर के नए विषय के साथ, नए मेहमानों के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, खुदा हाफिज।